नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल Jyotish Granth Ganga में। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। जय माता दी। दोस्तों, आपके अपने चैनल Jyotish Granth Ganga में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि पीपल वृक्ष के नीचे किस प्रकार से हम एक दीपक प्रज्वलित करें कि मात्र दीपक प्रज्वलित करने से हमारा दुर्भाग्य दूर हो जाए, चाहे जितने भी बड़े संकट से हम जूझ रहे हों, चाहे जितना ही कठिन समय हमारे ऊपर हो, पर सिर्फ एक दीपक जला देने से पीपल के वृक्ष के नीचे हमारे जीवन का समस्त दुर्भाग्य समाप्त हो जाता है और समस्त प्रकार की कठिनाइयों से, समस्याओं से मुक्ति मिल जाती है। दोस्तों, आप में से कई दर्शक ऐसे होंगे जो पीपल की पूजा करते होंगे, पीपल के नीचे दीपक भी प्रज्वलित करते होंगे और पीपल में जल भी अर्पित करते होंगे और उन्होंने चमत्कारिक परिणाम भी देखे होंगे अपने जीवन में। लेकिन कई लोग अभी भी ऐसे हैं जो पीपल की पूजा करते हैं और उसके बावजूद भी उन्हें वो बेहतर परिणाम नहीं मिला जिसकी वो उम्मीद रखते हैं। तो कारण क्या होता है? देखिए, पीपल की जब हम पूजा करते हैं, शनि की साढ़े साती ढैया से मुक्ति पाने के लिए या कोई बहुत बड़ी परेशानी होती है जिससे मुक्ति पाने के लिए, तो कुछ विशेष प्रकार के नियम भी होते हैं। कई बार साधारण सी पूजा भी बहुत शीघ्र फलीभूत हो जाती है, लेकिन कई बार हमारा कर्म बंधन इतना मजबूत होता है जिसे काटने के लिए कुछ विशेष पूजा की आवश्यकता होती है। कुछ दीपक जलाते समय हमें कुछ विशेष बातों का, कुछ विशेष नियमों का, कुछ विशेष सामग्रियों का ध्यान रखना होता है जिससे कि कर्म बंधन से मुक्ति मिले। और आज की वीडियो में ऐसा ही एक चमत्कारी दीपक और दीपक में जलाने के लिए जो विशेष सामग्री होती है उसके बारे में बात करने वाली हूँ। बहुत ही चमत्कारी उपाय है अगर इस विधि से आप दीपक प्रज्वलित करते हैं। शनिवार के दिन शाम के समय पीपल के वृक्ष में, तो विश्वास कीजिए आपके जीवन में चाहे कोई भी समस्या हो, किसी भी प्रकार के संकट से आप परेशान हो, चाहे आप शनि की साढ़े साती से ढैया से शनि की दशा, अंतर्दशा, महादशा से परेशान हो या फिर आपके जीवन में कोई और भी समस्या है। मान लीजिए आप बीमारी से परेशान हो, कर्ज से परेशान हो, धन के अभाव में हो या फिर संतान की प्राप्ति में बाधा हो रही है या संतान गलत रास्ते पर चली गई हो, किसी भी प्रकार की आपके जीवन की समस्या हो सकती है। मैं जो चीजें गिना रहा हूं ये बहुत थोड़ी सी हैं, लेकिन पीपल की पूजा से जीवन की समस्त परेशानियां दूर हो जाती है। जैसा कि भगवान श्री कृष्ण ने स्वयं भगवद गीता में कहा है, वृक्षों में मैं पीपल हूं, तो जब साक्षात भगवान का स्वरूप ही पीपल है और इस पीपल के वृक्ष पर सभी देवी देवताओं का वास भी माना गया है। इसके साथ ही हमारे पितरों की जो पुण्य पवित्र आत्मा ये होती है वो भी इस पीपल के वृक्ष में वास करती हैं।
shanidev का वास माना गया है इस पीपल के वृक्ष में। तो जब इतने सारे देवी देवता पितरों का वास हमारे इस पीपल के वृक्ष में, देववृक्ष में माना गया है, तो यहाँ बैठकर आप जो भी कामना करेंगे, जो भी अपने मन की इच्छा व्यक्त करेंगे, वो आपकी इच्छा बहुत ही शीघ्र पूर्ण होती है। और अगर अपनी परेशानी आप यहाँ बैठकर कहते हैं, पीपल की छाया में बैठकर करते हैं, आप पूजा नहीं भी करना चाहते हैं, आप प्रतिदिन पीपल के वृक्ष की छाया में बैठकर थोड़े समय अपने मन की परेशानियां कहते हैं, अपने जीवन की समस्याएं कहते हैं, तो आपके वो जीवन की समस्याएं स्वतः ही समाप्त हो जाती है। और ये चमत्कार है, आप स्वयं देख सकते हैं। विश्वास ना हो तो करके देख लीजिए। जी हाँ, पीपल का वृक्ष इतना चमत्कारी होता है कि इस वृक्ष के नीचे बैठकर, वृक्ष की छाया में बैठकर अपने मन की कामना कहने मात्र से ही कुछ ही दिनों में आपकी कामना पूर्ण हो जाती है। और शनिवार की शाम को जो हम दीपक प्रज्वलित करते हैं पीपल के वृक्ष के नीचे, तो इससे जीवन का समस्त अंधेरा दूर हो जाता है। किसी भी प्रकार का अंधेरा आपके जीवन में हो, कोई भी ऐसी कमी हो आपके जीवन में जिसके लिए आप हमेशा बहुत परेशान रहते हैं, आप शनिवार की शाम को पीपल के वृक्ष के नीचे दीप दान करना शुरू कीजिए और शीघ्र ही देखिए, मात्र सात शनिवार, मात्र सात शनिवार अगर आप पीपल के वृक्ष के नीचे दीप दान करते हैं तो आपकी कामना को पूर्ण होने के रास्ते बनने शुरू हो जाते हैं, आसार बनने शुरू हो जाते हैं। जो भी समस्याएं हैं धीरे धीरे समाप्त होती हुई आपको स्वयं दिखाई देने लग जाएगी। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि शनिवार के दिन सुबह पीपल की पूजा कैसे करें। जैसे सुबह पीपल की पूजा कैसे करनी है या शाम को पीपल की पूजा कैसे करनी है, इस पर वीडियो चैनल पर कई सारी गई हुई है, अगर आप चाहे तो देख सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ अपनी समस्याओं से मुक्ति पाने के लिए कुछ विशेष दीप दान के लिए बताने वाला हूं, लेकिन सुबह की पूजा के बारे में भी थोड़ी सी बात कर लेते हैं। जैसा कि सुबह हम पीपल में जल अर्पित करते हैं, तो जल किस समय अर्पित करें? जल हमें सुबह अर्पित करना चाहिए। तो सुबह के समय जो शनिवार को जल देने का समय होता है वह सूर्यास्त से पहले होता है। अगर हम शनि के निमित्त ये जल दे रहे हैं, अगर आप शनि की साढ़े साती, ढैया से या दशा, अंतर्दशा से परेशान हैं, शनि का शुभ फल पाना चाहते हैं, तो आप सूर्योदय से पहले जल देते हैं। सुबह यानी कि अंधेरा रहे थोड़ा सा, उसी समय आप जल आते हैं पीपल के वृक्ष के नीचे। लेकिन अगर आपको मां लक्ष्मी की विशेष कृपा चाहिए या कोई और भी विशेष कामना से आप जल दे रहे हैं, जैसे कि शनि की साढ़े साती, धैया से आप परेशान नहीं हैं, सिर्फ पीपल के वृक्ष में आप अपनी कोई विशेष मनोकामना से जल दे रहे हैं, क्योंकि सबकी अलग अलग समस्याएं होती है, जिसके लिए पीपल के वृक्ष में जल दिया जाता है। आप अपने शीघ्र विवाह के लिए भी जल दे सकते हैं।
पीपल के वृक्ष में धन की प्राप्ति के लिए भी, वंश की वृद्धि के लिए भी, या सिर्फ भगवान श्री हरि विष्णु की कृपा आपको प्राप्त होती रही, पितरों का आशीर्वाद आपको प्राप्त होता रहे। अगर आप इस निमित्त जल दे रहे हैं तो आप सूर्योदय के बाद भी जल दे सकते हैं, मतलब सुबह आठ बजे तक आप जल दे दीजिए, कोई भी परेशानी नहीं है। तो शनि के निमित्त जो जल देना है वह सूर्योदय से पहले देना है। और शनि के निमित्त अगर आप जल नहीं दे रहे हैं, कुछ विशेष कामना से जल दे रहे हैं, तो आप सूर्योदय के बाद भी दे सकते हैं। और हाँ, एक और बात का ध्यान रखना है आपको, अगर आप शनि के निमित्त हैं, shanidev के निमित्त shanidev को प्रसन्न करने के लिए जल दे रहे हैं, तो आप जल में काले तिल अवश्य डालें। जब आप जल अर्पित करते हैं पीपल के वृक्ष में, तो और अगर आप मां लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करना चाहते हैं तो ऐसे में आप मीठा जल यानी कि दूध मिला हुआ जल भी अर्पित कर सकते हैं। जैसी भी उपलब्धता हो, जरूरी नहीं है कि आप दूध ही डालेंगे पीपल की जड़ में, लेकिन अगर आपके पास उपलब्ध हो और गाय का दूध उपलब्ध हो तो कच्चा दूध पीपल की जड़ में अर्पित करते हैं तो साक्षात श्री हरि विष्णु सहित मां लक्ष्मी का वास आपके घर में होता है। तो धन प्राप्ति या किसी विशेष मनोकामना को पूर्ण करने के लिए आपको चाहिए कि आप एक पात्र में थोड़ा सा कच्चा दूध लें, जल डालें, उसमें बताशा या मिश्री डाल सकते हैं, मीठा करने के लिए शहद भी डाल सकते हैं आप चाहे तो। और इसके अलावा आप पुष्प इत्यादि लेकर और फिर आपको मां लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए जल देना चाहिए। कोई विशेष भी मनोकामना हो तो इस विधि से आप जल देते हैं तो शीघ्र पूर्ण होती है। सुबह जब आप पीपल में जल अर्पित करते हैं तो वहां दीपक भी जला सकते हैं। आपकी इच्छा हो तो और सुगंधित धूप इत्यादि जरूर लेकर जाएं, जो कि आप पीपल उसके नीचे जला सके, प्रज्वलित कर सके। और अगर आप विधिवत पूजा नहीं करना चाहते हैं तो आप सिर्फ जल ले जाकर भी पीपल के वृक्ष में डाल देते हैं तो इतने मात्र से भी आपको विशेष कृपा प्राप्त हो जाती है। जल हमें जरूर अर्पित करना है, इस बात का ध्यान रखें। शनिवार के दिन प्रातःकाल जल जरूर अपडेट करें और संभव हो तो सुबह भी दीपक जला दीजिए और शाम को जो दीपक आपको जलाना है वो विशेष दीपक होगा, तो इसके लिए कुछ सामग्री चाहिए। आपको नोट कर लीजिए, आप काली उड़द चाहिए, आपको थोड़ी सी काली उड़द चाहिए या काली उड़द का आटा चाहिए, जैसे कि जो काली उड़द की दाल होती है। आप चाहें तो अपने घर में ही मिक्सी में पीसकर ग्राइंड करके उसे आटा बना सकते हैं।
यही आटा आपको दीपक बनाने के लिए प्रयोग करना है और काला सूती कपड़ा चाहिए। हमें बाती बनाने के लिए कपड़े की बाती ही बनाकर आपको दीपक प्रज्वलित करना चाहिए। अगर आप चाहते हैं कि विशेष कृपा आपको प्राप्त हो और कोई बहुत विशेष मनोकामना हो आपकी, या बहुत कठिन समय से गुजर रहे हो, बहुत अधिक संघर्ष भरा समय हो, बहुत परेशानियां हैं आपके जीवन में, मानसिक रूप से आप बहुत परेशान हैं, शारीरिक रूप से आप बहुत परेशान हैं, रोगों से घिरे हुए हों, कर्ज से घिरे हों, किसी भी प्रकार की आपकी बड़ी से बड़ी परेशानी हो, अगर आप काले कपड़े की बात ही बनाकर और ये दीपक प्रज्वलित करते हैं तो शीघ्र ही आपके जीवन से समस्त अंधेरे दूर होते हैं। तो आप काला कपड़ा ले लीजिए, सूती काला कपड़ा चाहिए आपको। इसी की बात ये आप लंबी बना लीजिए और शाम के समय, शनिवार की शाम के समय काली उड़द का जो आटा है आपके पास, उस आटे को थोड़ा सा पानी डालकर गूंद लीजिए, दीपक बना लीजिए। उसे आप चौमुखी दीपक बना सकते हैं, चाहे तो एक मुखी दीपक बना सकते हैं। एक मुखी दीपक ही बनाएं, ज्यादा अच्छा रहेगा। और इसमें आपको एक बात ही डालनी है जो सूती बात थी, मैंने बोला बनाने के लिए, वही बाती आप बनाकर लंबी बातें डाल दीजिए। सिंगल बाती हमें चाहिए उसमें, और दीपक में सरसों का तेल आपको डालना है। सरसों का तेल डालकर और थोड़े से काले तेल डाल दीजिए। चुटकी भर काला तेल आप उस दीपक में डालें। दीपक आपको पीपल के वृक्ष के नीचे शाम के समय प्रज्वलित करना है। शाम को कौन सा समय होगा? शाम को सूर्यास्त के ठीक बाद हमें ये दीपक पीपल के वृक्ष के नीचे प्रज्वलित करना है और प्रार्थना करनी है। shanidev की अगर कृपा चाहते हैं, shanidev से परेशान हैं तो shanidev से प्रार्थना कीजिए, नहीं तो ऐसे ही पीपल वृक्ष को प्रणाम कीजिए कि सात बार परिक्रमा कीजिए। सात बार परिक्रमा करने के बाद पीपल के वृक्ष को स्पष्ट कीजिए। आज शनिवार का दिन है। शनिवार के दिन हम पीपल के वृक्ष को स्पर्श करके प्रार्थना कह सकते हैं, तो पीपल के वृक्ष को पकड़ लीजिए। आप जड़ को हाथ से स्पर्श करते हुए अपने मन की बात कही है। जो भी आपकी परेशानी हो और जितनी भी परेशानी हो, आपके जीवन की समस्त परेशानियां आपको पीपल के वृक्ष के नीचे कहना है। अपने मन की सारी बातें पीपल के वृक्ष से कहिए। यह समझिए कि भगवान आपकी प्रार्थना सुन रहे हैं, आपके पितर आपकी प्रार्थना सुन रहे हैं, स्वयं साक्षात shanidev आपकी प्रार्थना सुन रहे हैं।
मन में ऐसी कल्पना कीजिए कि सभी आपकी बातें सुन रहे हैं और इसके साथ ही अपनी आंखें बंद करके अपने मन की जितनी भी परेशानियां हैं, जो भी आपके मन की व्यथा है, सारी परेशानी, सारी व्यथा वहीं बैठकर कह दीजिए। जब तक आप अपने मन की बातें कह रहे हैं तब तक पीपल को स्पर्श करके रखें। जब आप अपने मन की सारी बातें कह लेते हैं, मन हल्का हो जाता है। उसके बाद आप पीपल को छोड़कर हाथ जोड़कर वृक्ष देवता को प्रणाम कीजिए और उसके बाद आप संभव हो तो थोड़े समय बैठ जाइए। पीपल वृक्ष के नीचे शांत होकर फिर घर आ जाइए। हाँ, जब हम पीपल के वृक्ष के पास से अपने घर की तरफ आते हैं तो ध्यान रखना चाहिए, पलटकर पीपल के वृक्ष की तरफ नहीं देखना चाहिए, मुड़कर नहीं देखना चाहिए। इतना सा काम आपको हर शनिवार को करना है। अगर आप सात शनिवार लगातार ये उपाय कर लेते हैं, इस प्रकार से दीपक प्रज्वलित करते हैं, अपने मन की परेशानी पीपल के नीचे कह देते हैं, तो यकीन मानिए इस सात शनिवार के भीतर ही आपको चमत्कारिक परिणाम भी दिखेंगे। आपकी परेशानियों के समाप्त होने के रास्ते नजर आएंगे। आपके जीवन के समस्त अंधेरे छटते हुए दिखाई देंगे और आपको रोशनी दिखाई देगी। अपने जीवन में आपको प्रकाश होता हुआ दिखाई देगा। हाँ, जब आप पीपल वृक्ष के नीचे अपनी परेशानी कह रहे हो, अपनी समस्या कहें हो, तो उस समय आपको एक और बात का ध्यान रखना है। आपको भगवान श्री हरि विष्णु का ध्यान करते हुए मन में भगवान श्री हरि विष्णु का चतुर्भुज स्वरूप धारण कीजिए। मन में स्मरण कीजिए और उनसे प्रार्थना कीजिए कि है श्री हरि विष्णु, मेरे पूर्व जन्म के या इस जन्म के जो भी का मानसिक पाप कर्म हो, उन समस्त पाप कर्म के बंधनों से मुझे मुक्त कीजिए, मुझे क्षमा कीजिए, मेरे समस्त पापों को क्षमा कीजिए, मुझे पाप मुक्त कर दीजिए। इस प्रकार से प्रार्थना करके और अपनी कामना कहते हैं, अपनी परेशानी कहते हैं। यकीन मानिए चमत्कार इसी जीवन में आप देखेंगे और स्वतः है, अपनी आंखों से देखेंगे। साथ ही कुछ और बातों का भी ध्यान रखें। आप जब भी आपको मौका मिले गरीबों की मदद कीजिए। जितना भी आपसे संभव हो आप गरीबों की, मजदूरों की, असहायों की मदद कीजिए। बहुत कुछ नहीं कर सकते, चींटियों को आटा डालिए, मछलियों को आटे की गोलियां डालिए। किसी को भी अगर आपको संभव हो भोजन कराना तो गरीबों को, मजदूरों को शनिवार के दिन कम से कम किसी एक गरीब या मजदूर को भोजन जरूर करवाइए। जितना भी आपसे संभव हो दूसरों की मदद करना सीखिए। आपके पूर्वजन्म के जो भी प्रारंभ हो वो कटना प्रारंभ हो जाएंगे और शीघ्र ही आपको बेहतर परिणाम भी प्राप्त होगा। अब आपका प्रश्न हो सकता है कि स्त्रियां अगर करना चाहती है तो सात शनिवार लगातार कैसे करें?
देखिए, स्त्रियों को हमारे जो चक्र होते हैं, जो मासिक चक्र होते हैं, इसकी वजह से पूरे सात शनिवार हमें प्राप्त नहीं हो पाते हैं कि हम सात शनिवार तक लगातार कर पाएं। तो इसके लिए शास्त्रों में स्त्रियों के लिए विशेष छूट है। वो इन दिनों को छोड़कर बाकी के दिनों में अपने जो भी उपाय है, जो भी पूजा पाठ है, जो भी नियम है, उन सबको कर सकती है और इसमें किसी प्रकार का कोई भेद नहीं होता है। तो आप जब भी किसी भी शनिवार को अगर आपसे नहीं हो पाता है तो या तो आप उस शनिवार को अपने घर से किसी को अगर संभव हो तो अपने पति या बच्चों को भेज सकते हैं। परिवार के किसी सदस्य को दीपक प्रज्वलित करने के लिए भेज दीजिए या फिर उस शनिवार को आप छोड़ दीजिए, अगले शनिवार को आप कर सकते हैं। और अगर आप चाहे, जैसे कि बहुत से लोग प्रश्न कर सकते हैं कि क्या हम किसी और के निमित्त ये दीपदान कर सकते हैं, जैसे कि अगर घर में कोई बीमार है, वह नहीं उठकर जा सकता है पीपल के वृक्ष के नीचे स्वतः दीपक प्रज्वलित करने, तो क्या हम दीपक प्रज्वलित कर सकते हैं? जी हाँ, घर में किसी भी प्रकार की कोई समस्या है, कोई भी व्यक्ति अगर बीमार है तो आप उससे सिर्फ दीपक का स्पर्श करा लीजिए और उसके बाद आप दीपक ले जाकर और पीपल के नीचे जला सकते हैं। एक और प्रश्न की क्या सुबह भी जल देना जरूरी है? अगर हम सिर्फ दीपक प्रज्वलित करें तो क्या काम चलेगा? नहीं, आपको सुबह दीपदान करना नहीं करना ये आपके ऊपर निर्भर करता है, लेकिन सुबह जल जरूर देना है। पीपल के वृक्ष में तभी शाम की पूजा भी फलीभूत होती है। मान लीजिए हम सुबह जल नहीं देते हैं किसी को और उसके बाद शाम को उसे भरपेट भोजन देते हैं, वो स्वीकार्य नहीं होता है। इसलिए सुबह आप जल्द जरूर दीजिए। संभव हो तो सुबह भी दीपदान कर सकते हैं, लेकिन शाम का दीपक बहुत आवश्यक है, तो शाम को दीपक जरूर चलाइए सकता है कि क्या ये उपाय लड़कियां कर सकती हैं या बच्चे कर सकते हैं, तो जी हाँ, कोई भी कर सकता है। जो भी भगवान की विशेष कृपा पाना चाहते हैं, जो भी अपनी समस्याओं से छुटकारा पाना चाहते हैं, जिसकी भी कोई विशेष मनोकामना हो तो उस विशेष मनोकामना को मन में धारण करके भगवान से प्रार्थना करते हुए आप ये उपाय कर सकते हैं। दोस्तों देखिए, पीपल का वृक्ष भगवान श्री हरि विष्णु का साक्षात स्वरूप माना गया है, तो जब भी आप पीपल वृक्ष की पूजा करते हैं पूरे सच्चे मन से कीजिए। भगवान श्री हरि विष्णु का साक्षात स्वरूप मन में स्मरण करके करिए और शीघ्र ही देखिए, बहुत शीघ्र आपके जीवन में चमत्कारी रूप से बदलाव होते हैं।
आपके जीवन की कोई भी समस्या हो दूर होती है, क्योंकि भगवान श्री हरि विष्णु की जब आप पूजा करते हैं, साक्षात श्री हरि विष्णु स्वरूप पीपल विशिष्ट जब आप पूजा करते हैं तो ऐसी कोई समस्या नहीं जिसका समाधान ना हो। मुझे इस उपाय पर पूरा विश्वास है। आप भी पूरे विश्वास के साथ इस उपाय को करेंगे तो आपको लाभ अवश्य प्राप्त होगा। आशा करता हूं आज की वीडियो से आपको लाभ अवश्य होगा और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कीजिए, शेयर जरूर कीजिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ। और चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन को भी प्रेस कर लीजिए। इससे यह होगा कि इस चैनल पर जो नए वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त हो जाएगी। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।